तो हे गाइस कैसे हो आप लोग गाइस हमारी जैपनी स्कोई फिश जो है हम इसको बड़े वाले एक्योरियम में शिफ्ट कर देंगे और हमारा जो लॉब्स्टर है वो हमारी सारी मशलियों पर अटेक कर रहा है तो गाइस हमने अपनी जैपनी स्कोई फिश निकाल के अपने चोटे वाले एक्योरियम में डाल देते हैं इन बच्चों का टेंपरेशर मेंटेन हो गया है अब ड्रॉप कर देते हैं गाइस ऐसा लग रहा है कि इस एक्योरियम में कुछ है भी नहीं काफी चोटे चोटे बच्चे हैं और हाँ अगर वीडियो यहां तक देख ली है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को लाइक करके जाना